केविन उवंस ने किया रोम ड्रेंज को डिफेंड मंडे नाइट रॉक ऑफ एर होने के बाद क्या कुछ हुआ रेंडी ओटन की क्या इंजरी वाके में फेकती साथ ही जात ब्रॉक लैस्टनर अगले हफते क्या करने आ रहे है जानेगे आज किस वीडियो में मस्कार दोस्तों तो मेरे नमें कॉरव और आप देखरें डवली इंदी गॉसिपस डवलू एच जी तो आज की इस वीडिक अंदर हम बहुत सारी खबरे कवर करने वाले हैं सबसे पहले दोस्तों बात करेते हैं मंडे नाइट रॉक की तो मंडे नाइट रॉक आज की काफी बढ़िया थी ल वहां हमें बार बार इंटरप्शन देखने को मिला कभी लाना का पुरुपती तो कभी लैशली की पुरुपत नी अंतिम शड़ों में दोस्तों बहां ये पता चलता है कि लाना एक लैजबो है और उसके बाद रॉसेव का केक फार्ड कर निकलना एक तरीके से दोस्तों नस कि चहरे पर भी थोड़ा बहुत केक लगा उसके ने कि जा रहे हैं इसके बाद दोथो धोनों क्या एक रहता है कि लाना के ऊपर धोड़ा थोड़ा थोड़ा केक फेंकने लग जाते हैं और लाना वहाँ पड़ी पड़ी बिलकतीे रहती है दो गाइस काफी इफ़नी सिनारियों देखने को मिल गया रोक आफ एर होने के बाद और जैसे स्टोरी लाइन लग रही है लग रहा है ऐसा कि गाइज अब रूसेफ को साथ मिल जाएगा लिम मॉर्गन का और आगे जाकर हमें इन दोनों टीम्स के मद्धे एक मिक्स्ट टैक टीम मैच भी इस कहा दिये कि अगले हफ़ते आपके चैंप यानि के डब्ली चैंप रॉक लैसनर आने वाले मने नाइट रॉक एंदर और ये रो रहेगी दोस्तों साल की पहली रो दोहजार पीस चे तारीक 6 जैनुवरी को हमें ब्रॉक के फिट से दर्शन देखने को मिलने वाले हैं ब पहला सेग्मेंट तो ये रह सकता है प्रॉबैबली कि ब्रॉक लैसनर के फाइट के लिए यानि कि दोस्तों उनकी अगली चैंपिशिप फाइट के लिए कोई उम्पोनेट चुना जाए यानि कि नमबर वन कंटेंडर शिप का मैच जहां ब्रॉक लैसनर अराम से रैंप के कर सकते हैं ब्रॉक लैसनर के उपर हमला क्योंकि रूमर्स ऐसे रहे हैं कि इनके मध्यर रबर रैवल्डरी रखी जा सकती है और रोयड रंबल के अंदर इनका मैच बन सकता है तो यहां दोस्तों ये प्रॉबैबिलेटी भी बनती है पर सवाल यह उड़ता है कि आप इन द इनडuben आये थे लेकिन अचानक से हुने क्या हो जाता है कि वो AJ को लगा देते हैं आर्क यो जिससे सुबह वाली वीड़ियो में हम डिटेल में डिसकस की हैं लेकिन क्या वाकई में रैंडी ऑ्टन इंजिरी से निकल कर आर्क व्यू जड़े हैं तो आपको मैं बता दू रै और यहां दोस्तों AJ उनकी बातों में आ भी गए, AJ को वाकरी मिलागा, AJ को क्या दोस्तों सभी को मुझे भी खुद ऐसा लगा कि रैंडी इंजर है, और यहां मुझे कहना पड़ेगा कि और टन वाकरी में एक वाइपर है, जैसे एक वाइपर यानि की सांप इंतजार करता है और जैसी शिकार आकर कमफर्टेबल हो जाता है वो उसे डंस देता है सेम यहां हुआ है रेंडी ओर्टा ने एजे को पहले काफ़ जादा कमफर्टेबल कर दिया और उसके बाद जड़ दिया उन्हें आरको यहां दोस्तों वाइपर को सलाम बड़ गाईज अब हम चलते हैं अपनी आज की में खबर के उपर तो गाईज में खबर आज की जो हमारी जोड़ी हुई है वो जोड़ी हुई है दे बिग डॉग रोमाट रेंस से तो गाईज रोमाट रेंस पर कैविन ओवन्स के मिठे बोल तो आप जानते हैं कि कैविन ओवन्स और रोमाट रेंस की काफ इनी रिस्पेक्ट करता हूँ कि अगर कोई उसे कुछ बोल दे तो मैं उस बंदे को ब्लॉक कर देता हूँ तो हाली में दोस्तों कैवेन ओवन्स हमें देखने को मले बुक कर टीके पॉड़कास्ट में और इस पॉड़कास्ट में उन्होंने ये चीज़ रेवील की कि वो रो उसे सीधा ब्लॉक कर डालता हूँ ट्विटर के उपर कुछ भी नहीं देखता कि वो बंदा कौन है क्यूंकि मैं चाहता हूँ कि नेगटिव ठिंक्स मेरे अराउंड ना रहे और रोम अड्रेंस जो है उसकी मैं काफ़ जादा इज़त करता हूँ उसने बहुत कुछ देख है और इसके लिए हर व्यक्ति को उसकी इज़त करनी चाहिए तो यहां दोस्तों उनका रेफरेंस उनकी लिवकीमिया की लड़ाई से था जिससे रोम अड्रेंस लगबग एक साल पहले लड़ रहे थे लेकिन अब वो स्वस्त है और केविन ओवन्स इस पर काफ़ जादा ख निस्ती पसंदा है वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और आप सभी को अगले वर्ष यानि के 2020 की अडवांस में शुब कामना है है हैपी न्यू यर खुश रही है मदमस्त रही है बहुत से लोगों को सवाल ता कि फेस कैम नहीं आ रहा भाई आपका तो फेस कैम भी आने वाला टेंशन की कोई भी बात निये जैनुवरी का मंत रहेगा फेस रवील का मंत बड़ गाइज आस तक के लिए इतना ही थारवाद शब्बा खेर